मैं हो तरशला यादव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी यूपी समीत कई राजियों में अगनीपत योजना को लेकर स्टूडेंट्स उग्र प्रदर्शन कर रहे हैं इसे मुद्दे पर कानपूर में केंड्री मंद्री गिरिराज सिंग ने कहा राज देते कि पार्टिया इसे मुद्दा बना रही है इस योजना से युवाओ को बहुत फाइदा होगा लेकिन सियासी फाइदे के लिए छात्रों को गुमरा किया ज़ा रहा है केंड्री मंद्री शुकरवार को फजल गंज में बन रहे होगी कि काई टूल रूम का दौरा करने के लिए पहुचे थे कानपूर में केंड्री सरका के अग्मी पत्य योजना के खिलाफ हो रहे है प्रदेश भर में प्रदर्शन के मद्री नजर सेंट्रल रेलो स्टेशन की सुरक्षा विवस्ता बढ़ा दी गई है साथी जो अर्पी और आर्पी एफ की टीम लगातार प्लैटफोर्म का नरिक्षड कर रही है अग्मी पत्य योजना के विरोध में गाज़बाद में भी प्रदर्शन किया गया गाज़बाद के मेरट रोड तिराहे पर युआओ ने अग्मी पत्य योजना के विरोध में हंगामा और नारिबाजी की और मेरत तिराहे के पास जीटी रोड पर जाम लगाने का प्रयास किया प्रदर्शन करने वाले लड़कों ने अगनी पत योजना और केंडर सरकार के खिलाफ नारे बाजे पी की है प्रदर्शन करने वाले लड़कों ने सड़क पर ट्रक का टायर भी जला कर इस योजना का विरोध किया सब्सक्राइब कर लिए अन्यों बता चार साल ये भरती देखेंगे उमर हमारी के लिकड़ एक की सो जाएगे फरवरी को जो पहले फोंब रहा करो ना जब सुमर ना हुई अब उमर हुई है उमर लिकड़ी अभी ती ओटी ओर लागा ठीक है ती चार साल की नोगरी करने यहां प्रक्टिस कर रहें वहां मैदान जाके करें तो बहुत सारे नए अगनीपति योजना के विरोध में हजारों की संख्या में चात्रों ने गोरकपर के पीपी गंज रिले स्टेशन और चराहे पर उपद्र और तोड़ फोड़ की आपको बता दे कि इस योजना के तह प्रतिशत लोगों को अस्थाई रूप से सेना की सेवा करने का मौका मिलेगा सिर्फ चार साल बाद पचातर प्रतिशत लोगों को सेना से हटा दिया जाएगा कि इन सरकार की अगनिपत योजना के विरोध में पलवल में कल हुए प्रदर्शन के बाद आज फरीदाबाद के वललव गड़ में युवा प्रदर्शन कारियों ने पत्राव किया और दिल्ली आगरा नेशनल हाईवे उनने इसको जाम करने की कोशिश की जिससे भारी संख्या में मौजूद पुलिस बल ने नाकाम कर दिया वही पुलिस ने युवा उसी अपील की है कि प्रदर्शन शान्ती पूर होना चाहिए अगर उसमें हिंसा होई तो फिर पुलिस स आपको बताए कि हाईवे को जाम करने के लिए पांच साल की सजा होती है तो इन पर दर्च की जाएगी और उसमें कानूनी कारवाई की जाएगी तो मैं यह सब युद से यही बोलूँगा कि वो अपना कोई भी प्रदर्शन करना चाहते हैं उसको पीसफुल तरीके से करें कानून को अपने हाथ में नहीं लें अगर कानून को अपने हाथ में लेंगे तो दिश्वर में नई सेना भरती नीती के विरोध को देखते हुए फरुखाबाद में जिला प्रशासन अलर्ड मोट पर है और अगनीपत योजना को लेकर विरोध प्रदर्शन के असार को देखते हुए सुबस से ही स्टेशनों पर जी आर्पी और पलिस फोर्स तैनाथ है स प्रदर्श अती है तो उंके साथ लगाति फूरन से वरता करके उनको समझवा जायेगा 법 नीवारण से प्रदर्शन अउत मुरादाबाद जुद्धामा मस्जिद में मुस्लिम समुदाय के लोगों ने शांतिपूर तरीके से नमाज अदा की मौके पर स्पी सिटी अखिलेश भधोरिया और एडियम सिटी आलोक वर्मा ने मुस्लिम समुदाय का शुक्रिया अदा किया वही भारे पुलिस बल्के निग्रानी में नमाज जादा की गई और मुरादाबाद श्चेहर इमाम ने नमाज के बाद देश की तरक्की के लिए दौायन कराई जुम्हा तो हड़ जुम्हा को आता है कोई ऐसी खास बात नहीं थी और जुम्हा का जो संदेश है जो पैगाम है वह अमन प्यार भाई शारे का पैगाम है और वह अड़ जुम्हा से दिया जाता है जो भी खराब करेगा उसके लिए कानून है देखे जैसा आप लोग देख रहे थे पूरी एतियात अम लोग की तरफ से रखे गई थी साथी लोगों से जो संबाद किया गया तो पिछले सब्ता में सबी लोगों ने बढ़ चड़के पुलिस और प्रिशासन का सहयोग किया है और उसी का प्रड़ाम है कि बहुत ही अच्छे और खुसनमाज सांथिकूर माहूल में नमाज संपन हुई है लोगों नमाज दाकी अपने घरों को लोग रभाना हो चुके हैं हमारे छेत्र के हमारे शेहर के जो कर्मानी लोग है वो स्वेम मौजूद थे आज हैं और उस पर हम लोगों ने संबाद कायम किया लोगों से मिले जो भी मौजीज गड़माने लोग थे उनसे मिले मिल करके हम लोग उनके साथ रहे लोगों से अपील करवाई मदरसों से मस्जिदों से अपील करवाई उसका नतिज़ा ये निकला कि बिलकुल सांथ पुर्ण महाहूल म प्रियाग राज में जुमे की नमाज के बाद पत्थर बाजी की घट्डा के मास्टर माइन मुहमद जौवेद और फ़म के अवैद निर्माड पर बुल्डोजर चला दिया गया है। सभी इलाकों में सभी मस्जिदों में जुमा की नमाज के साथ शांत्पूर्ण तरीके से अता की गई है। लेकिन उसके बाद भी जगा जगा पे हमारी फोर्स ऐलर्ट है। जितनी भी दुकाना थें वो भी ओपन हो चुकी है। बाकि एहतियात के तौर पे हमारी जो फोर्स है लगातार मुमेंट में और हर सेक्टर में हम लोगों ने परियाप्त फोर्स लगा रखी। राहूल गांदी से पूस्ताश के नाम परूत पीड़न और दल्ले पुलिस की बरबरता के खिलाफ कॉंग्रेसियों ने अलिगड में जम कर विरोध प्रदर्शन किया। कॉंग्रेस जिला महानगर अध्यक्ष और हरियाड़ा प्रभारी विवेग बंसल के नेत्रित में मैरिस रोट से जुडूस निकाला केंद्र सरकार और दिल्ली पुलिस के खिलाफ नारेबाजी की सेंटर पुइंट के कलेक्टरेट जाने पर पुलिस ने रोक दिया सेंटर पुइंट पर रोके जाने पर कॉंग्रेसी धरने पर बैठ गया पुलिस ने कॉंग्रेसियों की तीकी नोग जूक हुई कॉंग्रेस जिला ध्यक्ष संतोस सिंग ने कहा कि दिल्ली में शांतिपूर प्रदर्शन कर रहे हैं कॉंग्रेसियों पर दिल्ली पुलिस ने बरबर अफने विचार प्रिकट कर रहे हैं और मुखर रूप से सरकार की आलोषना कर रहे हैं तो उनकी आवास दबाने का एक प्रयास से E.D. जो चाहें वो C.B.I. हो, चाहें E.D. हो, चाहें PULIS तनप्र हो, वो इस सरकार का एक हत्यार बन गया है और उसके माद्यम से जन्विरोजा जनता की और विपक्ष की आवाज को दबाना चाहते हैं। निकाला और राहुल गांधी की एडी से पूस्ताज पर कहा की राहुल गांधी को से परिशान किया जा रहा है और राहुल गांधी निर्दोश हैं। प्राइम टीवी की खबर का असर देखने को मिला है। पहले प्राइम टीवी ने खबर को प्रमुक्ता के साथ चलाई थी और अधिकारियों ने मामले को संग्यान मिलिया। दरसल तलाब पर बनाये गए उचे बांध को हटवाने के लिए ग्रामिर ने स्डियम से मांग की थी जिसके बाल प्राइम टीवी ने इस खबर को प्रमुक्ता से चलाया था। वहीं अब अधिकारियों ने तलाब का निरिक्षड किया और समस्या का समधान करने की बात कही। नवीन सतर का जुलाई में जो सुबारा गर्मियों के चुकियों के बाद सुबारा हुआ है इसमें बच्चों की उपस्थिती खहराओ और अईभाव को को प्रेरित करने के लिए हम सभी इकठा हुए थे। हम लोग ये लगातार प्रेयास कर रहा है कि बेसिक सिच्छा में हम जो बच्चों को सिच्छा प्रदान कर रहा है वो काफी गुर्वत्ता पूर रहा है। इसमार्ट क्लासिस के माध्यम से काया कल्ब के माध्यम से देशिक सिच्छा युहाग लागातार अपने विद्यालियों की एक तरफ होती सनचना पे सौंधरी करण पे ध्यान दे रहा है तो दूसरी तरफ मिशन प्रेड़ा के द्वारा हम बच्चों के गुर्वत्ता पूर प्रदेश में पुलिस का ओप्रेशन क्लीन अभियान जारी है मुरादाबाद क्राइम ब्रांच एसोजी की टीम और पाकबड़ा पुलिस को बड़ी सफरता हाथ लगी है जिसमें पिछले डेड़ महीने से फरार शातिर इनामी अपराधी को पुलिस ने गिरफतार कर लिया वही पकड़े गया रोपी के ऊपर पहले से ही कई मुकद में दर्ज है इसका जो कर्मिल के बाइड है वो बाहर के प्रदेशों में भी है जैसे की पिलंगा ना अंधरा और कनादिका वहावी इसमें अधियमे साकेत महाविद द्याले में चार शक्षकों को पानी के साथ कोई जहरीरा पदार्त देने के बाद प्रोफेसर की हालत गंभीर हो गई जबकि तीन प्रोफेसर की मुँ में चाले और पेट में जलन की शिकायत है बता दे कि स्कूल में एक्जाम के दर्मियान शक्षकों ने महाविद द्याले में ने युक्त चौपरासी चनप्रकार से पानी मांगा था और पानी पीने के बाद शक्षकों को मुँ में जलन होने लगी मामले में शक्षकों ने इसकी शिकायत महाविद द्याले प्रिशासन से की संदेख पर सितियों में मिले केमिकल को लेकर संबंदित चौपरासी से पूस्ताच की जा रही है पानी मांगा पानी पिला है चपासी नहीं कोई था दूसरा चपासी था वो जाएक पानी लोग पिला है बस इतनी घटना घटी जो पानी बचा था उसमें डाल दिया बाजबेसिन में अब तक की कास खबरों में इतना ही देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार